अगर आप भी बिहार के किसी होटल या रिस्तरा में खाना या नास्ता करते हैं तो सर्विस चार्ज नहीं लगेगा क्योंकि सरकार ने सर्विस चार्ज लगाने को प्रतिबंधित कर दिया है अगर ऐसा कोई करता है तो आप सिकायत कर सकते हैं आपकी सिकायत पर तुरंत जीला प्रस्वासन की और से कारवाई की जाएगी इसको लेकर सरकार ने 16 जुलाई को ही सभी जीलादिकारी को गाइडलाइन जारी कर दिया है जीस साफ निर्देश दिया गया है कि अगर कोई होटल या रिस्तरा वाले सर्विस चार्ज लेते हैं और उसकी सिकायत मिलती है तो तुरंत कारवाई किया जाए बतादे कि राजसरकार ने सर्विस चार्ज लगाने को प्रतिबंधित कर दिया है राज के होटल और रिस्तरा में खाना नस्ता के बील में सर्विस चार्ज जोड़ा और उभुकतां से इसकी सिकायत मिली तो जाच में दोसी पकड़े जाने पर दोसी होटल या रिस्तरा प्रतिबंधित होंगे खादियम उभोकता सनरक्षन विभाग के प्रधान सची बिने कुमार के मुताबिक राज्य में होटल और रिस्तरा में सर्विस चार्ज लगाने को पूरी तरह से प्रतिबंधित कर दिया गया है यदि किसी होटल या रिस्तर ने बील में गलती से भी सर्विस चार्ज लिया तो उसमें उभोकताओं के अधिकार का उलंगन करार दिया जाएगा इस तरह की कोई वशुली किसी और नाम से भी नहीं की जा सकती है सर्विस चार्ज को भोजन के बील के साथ जोड कर और कुल रासी पर GST लगाना अनुचित है उभोकता इस तरह की बील में वसुली करने वाले होटल या रिस्तरा के खिलाफ सिकायत दर्ज करा सकते हैं भोजन के बील में लगाएगे सर्विस चार्ज को हटाने के आगरोफ को भी अगर होटल अत्वारिस्तरा दवरा न कारा जाता है तो उप्रोक्त तुरंत इसकी सिकायत रास्टी उभोकता हेल्प लाइन 1915 पर कॉल करें अत्वा मोबाइल एप के माध्यम से इसकी सिकायत कर सकते हैं अगर आप हेल्प लाइन नंबर या एप के माध्यम से सिकायत दर्ज कराते हैं तो इसे मुकादमा दर्ज के बराबर मानते हुए कारवाई की जाएगी उभोकता जाच और आगे की कारवाई के लिए जिलादिकारी के पास भी सिकायत दर्ज करा सकते हैं और जिलादिकारी भी ततकाल संबंदित होटल अरिस्तरा को प्रतिबंदित करने की करवाई कर सकेंगे इसके साथ ही उभोकता होटल यारिस्तरा के खिलाफ उभोकता आयोग में भी सिकायत दर्ज करा सकता है राज सरकार की यह पहल बाकई काबिले तारीफ है क्योंकि कई होटल यारिस्तरा संचालक सर्विस चार्ज के नाम पर मनमानी वसूली किया करते हैं तो अब नहीं कर पाएंगे अगर आपके साथ भी ऐसा कोई होटल यारिस्तरा संचालक करते हैं तो राश्टी उभोकता हेल्प लाइन नंबर 1915 पर कॉल करें अथ्वा मुवाइल एप के माध्यम से इसकी सिकायत दर्ज कराएं जिला परसासन तुरंत कारवाई करेंगी जिसके लिए सभी जिलादेकारियों को सरकार की ओर से साफ निर्देश जारी कर दिया गया है लाइप सिटीज के लिए डेस्क रिपोर्ट